Hello everyone, welcome to P Kalika Maths. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं difference between private key cryptography and public key cryptography. ये आपके लिए जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि Private Key Cryptography क्या होता है, Public Key Cryptography क्या होता है, करंट में कौन सा यूज हो रहा है, आपका स्कोप क्या है। अगर आप एमएससी स्टूडेंट हैं तो आपके लिए क्या टॉपिक ईजी होगा जिसमें आप प्रोजेक्ट कर सकते हैं, और अगर आप एकेडमिक के पर्पज से पढ़ रहे हैं तो आपके लिए भी ये दोनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो इसमें Cryptography को मेनली दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक तो Private Key Cryptography एंड दूसरा Public Key Cryptography. Private Key Cryptography को हम लोग सिमेट्रिक की Cryptography भी कहते हैं, ठीक है, सिमेट्रिक। उसी तरह Public Key Cryptography को हम लोग एसिमेट्रिक की Cryptography भी कहते हैं, ठीक है। तो इसका दूसरा Private Key Cryptography का दूसरा नाम है सिमेट्रिक की Cryptography एंड Public Key Cryptography का दूसरा नाम है एसिमेट्रिक की Cryptography. अब इस दोनों में अंतर क्या है ये हम देख लेते हैं, ठीक है। पहले हम देखते हैं कि Private Key Cryptography में क्या होता है। मेनली देखिए Private Key Cryptography में क्या होता है, सेंडर एंड यूजर दोनों के एक की पे एग्री होना पड़ता है, राइट। मतलब अगर ए सेंडर है, ये किसी को मैसेज भेजना चाहता है, मान लो एक पर्सन ए है एंड ए किसी बी पर्सन को मैसेज भेजना चाहता है, तो इस दोनों को पहले सेम की पे एग्री होना पड़ेगा, राइट। मीन्स जिस की से ए मैसेज लॉक होगा उसी की से ए मैसेज डिक्रिप्ट होगा, मतलब अनलॉक होगा। तो दोनों यूजर को क्या करना होगा, एडवांस में इस की को शेयर करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें यही प्रॉब्लम है कि जब हम लार्ज डाटाबेस पे काम करते हैं या करंट सिनेरियो में जैसे वर्क कर रहे हैं तो एक की को ट्रांसमिट करना ये एक अलग टाइप का प्रॉब्लम है। इसीलिए इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए नया कंसेप्ट है जिसका नाम है Public Key Cryptography. Public Key Cryptography में आपको की एक एडवांस में एक्सचेंज करने की कोई भी जरूरत नहीं है। अब जैसे हम Private Key Cryptography की बात करें या सिमेट्रिक की Cryptography या ट्रेडिशनल Cryptography, इसको दूसरे लैंग्वेज में हम लोग Classical Cryptography भी कहते हैं, ठीक है, Classical Cryptography. तो अब तक आपने जो पीछे का लेक्चर्स पढ़ा जिसमें आपने वर्मन साइफर देखा होगा, सीजर साइफर देखा होगा, हिल साइफर देखा होगा, लास्ट क्लास में हमने हिल साइफर किया था एंड then हिल साइफर का ही एक्सटेंशन हमने किया था अफाइन हिल साइफर, ठीक है। तो ये सारे जो हैं Classical Cryptography के एग्जांपल्स हैं, हमने वीडियो में भी बोला हुआ है, that is Private Key Cryptography है। इन सब में क्या था, हमें एडवांस में की एक्सचेंज करना पड़ रहा था। हमने हालांकि फिर भी कुछ बताया था कि जैसे इसमें जो हमने की यूज किया था एक मैट्रिक्स यूज किया था इसमें भी, तो इस मैट्रिक्स को अगर हमें या किसी भी की को अगर एडवांस में एक्सचेंज करना पड़ रहा है तो वो एक सिमेट्रिक की Cryptography का एग्जाम्पल होगा। उसी तरह अगर हमें की को एडवांस में एक्सचेंज करने की जरूरत नहीं है तो उसको हम लोग बोलेंगे Public Key Cryptography, जो हम लोग अब नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट सेशन में हम लोग क्या पढ़ेंगे, Public Key Cryptography, right, Public Key Cryptography. और इसका ये आज भी यूज में है, मतलब Public Key Cryptography में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है वो है आरएसए, ठीक है, आरएसए। तो आरएसए, इसके बाद एक और है अल्गमल, राइट।
ये सारे Cryptography आज भी यूज होते हैं क्रिप्टो सिस्टम। अल्गमल हो गया, ईसीसी हो गया, मतलब इलिप्टिक कर्व Cryptography. और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, अगर आप RESERCH के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाह रहे हैं तो भी, और अगर आप पढ़ना चाह रहे हैं तो इसमें एकेडमिक के लिए तो उसमें भी इससे क्वेश्चन डेफिनेटली आते हैं और इनके लिए कुछ ना कुछ एजम्पशन है। तो नेक्स्ट क्लासेज में हम इन सब के बारे में पढ़ेंगे। आज जस्ट हम देखेंगे कि इनमें क्या क्या यूज होता है, क्या क्या रिक्वायर होता है और आपको क्या क्या चीज़ें सीखना है। इन सब जो Public Key Cryptography, इनमें एक एल्गोरिदम यूज होता है या एक अलग कंसेप्ट यूज होता है जिसको बोलते हैं की शेयरिंग, राइट। तो इसमें एक कंसेप्ट एम्बेडेड होता है जिसके थ्रू की दोनों के पास ऑटो जनरेट हो जाता है। इसका एग्जांपल की बात करें तो इसमें क्या होगा, जैसे हमने Public Key Cryptography, Private Key Cryptography हमने क्या किया, अगर हमें मैसेज भेजना था यूजर से जो रिसिपेंट है उसके पास, तो हमें क्या करना होगा, जो की था उसको सीक्रेट रखना था, राइट। अगर मान लीजिए आप यहाँ से यहाँ से इस पर्सन को भेज रहे हैं तो बीच में आपके मैसेज पे अटैक भी हो सकता है। तो इसको हम लोग Cryptography के लैंग्वेज में आप अक्सर पढ़ेंगे, इसको हम लोग ऑस्कर बोलते हैं, राइट, या मिडल मैन बोलते हैं। मिडल मैन का काम क्या होता है, आपका इन्फॉर्मेशन स्टोर करना। मतलब अब मान लीजिए कोई इन्फॉर्मेशन दिल्ली से पटना भेज रहे हैं, ठीक है, तो किसी न किसी मीडियम से भेजेंगे। फॉर एग्जांपल ले लीजिए कि आप लिफाफा में कुछ इन्फॉर्मेशन लिख के भेजें, तो वो बीच में आपका इन्फॉर्मेशन मान लो जैसे वह डाकिया के थ्रू जा रहा है, बीच में डाकिया खोल के पढ़ भी सकता है और मान लो उसको फिर एजिट बंद कर दिया, तो रिसिपेंट को नहीं पता चलेगा कि इसमें कुछ छेड़छाड़ की गई है। अच्छा, इसको हम लोग Cryptography के लैंग्वेज में बात करें तो इसको हम लोग बोलते हैं क्रिप्ट एनालिसिस, ठीक है, क्रिप्ट एनालिसिस। इसमें क्या किया जाता है, एनालिसिस किया जाता है। एनालिसिस किस टाइप का होता है कि अगर किसी ने क्या इस इंफॉर्मेशन को देखा है, क्या इन्फॉर्मेशन सिर्फ देख के छोड़ दिया है या फिर इसमें कुछ चेंजेस किया है, इसको इनके लैंग्वेज में हम बोलते हैं active attack and passive attack. Active attack, इसमें भी काफ़ी सारे RESERCH होते हैं, एंड पैसिव अटैक। मिडलमैन मतलब जो जिसको ऑस्कर हम लोग बोल रहे हैं, या फिर वो पर्सन जो इन्फॉर्मेशन को चेंज कर रहा है या जो इन्फॉर्मेशन कैरी कर रहा है। एक्चुअली आज के सिनेरियो में क्या हो रहा है, हम इन्फॉर्मेशन कैसे पहुंचाते हैं। फॉर एग्जांपल ले लीजिए आप व्हाट्सएप यूज करते हैं, व्हाट्सएप से आप मेरे को मैसेज किए तो पहले गया यूएस के सर्वर पे, फिर यूएस के सर्वर से मेरे पास आया। तो जो इन्फॉर्मेशन को सर्व करता है, जिसको हम लोग मिडल मैन बोल रहे हैं, उसको हम लोग सर्वर बोलते हैं Cryptography के लैंग्वेज में। तो हो सके जैसे आपने बहुत सारा सुना होगा कि Facebook का या किसी का डाटा ऐसे लीक हो गया या सर्वर क्रैश हो गया, सर्वर से डाटा लीक हो गया, तो वो यही होता है, ये मिडल मैन वाला काम जो, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अगर आपका डाटा, जैसे मैंने यहाँ से व्हाट्सएप पे आपको मैसेज भेजा हाय हाउ आर यू, ठीक है, तो अगर एक्टिव अटैक होगा तो मतलब जो मिडल मैन है वो इस मैसेज को पढ़ तो लेगा बट इसमें कुछ चेंजेस नहीं करेगा। तो आपको एजिट मिल गया, मैंने जैसे भेजा था हाय हाउ आर यू, वैसे ही आपको मिल गया। तो इस पर जो RESERCH होता है या इस अटैक को हम लोग एक्टिव अटैक बोलते हैं, ठीक है, इस पर भी RESERCH होता है। पैसिव अटैक में क्या होता है, मैंने लिखा hi how are you, but आपके पास समथिंग एल्स पूछा, मान लीजिए कुछ पूछा कि गिव मी फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, तो मैसेज चेंज हो गया ना। इस टाइप का अगर चेंज हो जाता है तो इस अटैक को हम लोग पैसिव अटैक बोलते हैं। तो Cryptography में अटैक पे भी काफ़ी सारे स्टडीज होते हैं। Cryptography के अंदर क्रिप्ट एनालिसिस भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है RESEARCH के लिए। यूजुअली ये एमएससी में नहीं पढ़ाया जाता है, बट आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। तो Cryptography में क्रिप्ट एनालिसिस प्लस Cryptography मिलके टॉपिक जो बनाते हैं उसको बोलते हैं हम लोग क्रिप्टोलॉजी। मतलब क्रिप्टोलॉजी में सिक्योर ट्रांसमिशन के अलावा अटैक एंड बाकी सारे एनालिसिस भी पढ़े जाते हैं, तो कंबाइंडली कहा जाता है क्रिप्टोलॉजी। तो जैसे हम पीछे बात कर रहे थे कि इसमें एक एल्गोरिदम या एक कंसेप्ट यूज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं की शेयरिंग, ठीक है। तो की शेयरिंग्स के लिए भी कुछ पॉपुलर एल्गोरिदम्स हैं या पॉपुलर कंसेप्ट हैं, जिसमें एक फेमस है उसको हम लोग बोलते हैं डेफी हेलमैन एल्गोरिदम, ठीक है। एक कंसेप्ट आज भी यूज होता है। मैं आपको एक Practical Example भी दिखाऊंगा कि कहाँ पे यूज होता है और कैसे रियल लाइफ में ये इम्प्लीमेंट होता है, ठीक है। एक तो हो गया डेफी हेलमैन, दूसरा है अल्गमल की एक्सचेंज एल्गोरिदम, ठीक है। तो इन एक्सचेंज एल्गोरिदम को Private Key Cryptography के साथ भी एम्बेड किया जाता है। तो बहुत, जैसे मैंने आपको पीछे अफाइन हिल साइफर का एग्जांपल दिया था, तो आप इस डेफी हेलमैन को अल्गमल की एक्सचेंज Cryptography कंसेप्ट को भी आप उसके साथ एम्बेड करके उसको Public Key Cryptography बना सकते हैं। ये भी एक RESEARCH का टॉपिक होता है और बहुत ही इंटरेस्टिंग एरिया है वर्क करने के लिए। तो ये कुछ कंसेप्ट थे जो आपको जानने हैं, जो हम आगे की वीडियो में कोशिश करें कवर करने के लिए। और आज तक जितना भी आपने पढ़ा, मतलब जैसे हमने वर्मन पढ़ा, सीजर, हिल साइफर, अफाइन साइफर, ये सारे Public Key Cryptography के एग्जाम्पल थे। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे आरएसए Cryptography, जो कि आरएसए Cryptography जो कि आपका Public Key Cryptography का बहुत ही पॉपुलर एग्जाम्पल है, ठीक है। अच्छा, आरएसए Cryptography के बारे में मैं एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बता दूं। एक कंसेप्ट 1977 में आया था, राइट, और इसका नाम आरएसए कैसे पड़ा, इसके पीछे बहुत एक इंटरेस्टिंग कहानी है। ये तीन साइंटिस्ट थे या यूं कह लीजिए मैथमेटिशियन थे, जिनमें फर्स्ट का नाम था आर रिवेस्ट, राइट, सेकेंड का नाम था ए शमीर एंड थर्ड का नाम था एल अडलमैन, ठीक है। तो इनमें से इन्होंने सभी के नाम का फर्स्ट लेटर लिया, ठीक है, रिवेस्ट का आर, समीर का एस एंड अडलमैन का ए। तो इनसे मिला के इन्होंने अपने नाम का कंसेप्ट का जो बनाया वो लिखा आरएसए। एक्चुअली इन्होंने जो पेपर पब्लिश किया इसमें बहुत सारी सिमिलरिटी और इसमें जो फैक्ट यूज किया गया है इंटीजर फैक्टराइजेशन का कंसेप्ट, जो कि एक नंबर थ्योरी में पॉपुलर प्रॉब्लम है, ठीक है। तो वो क्या चीज़ है उसका थोड़ा सा हिंट आपको दे दे रहा हूँ। ये आपको तो समझ में आ गया होगा कि आरएसए का नाम आरएसए क्यों पड़ा। ये तीनों जो साइंटिस्ट हैं इनके नाम का फर्स्ट लेटर लेके बनाया गया है, इनके रिस्पेक्ट में इस Cryptography का नाम आरएसए Cryptography दिया गया। इसमें जो कंसेप्ट यूज होता है वो है इंटीजर इंटीजर फैक्टराइजेशन प्रॉब्लम। ये क्या चीज़ है, इसको भी थोड़ा सा हिंट दे दे रहा हूँ मैं। इसमें है कि अगर आपको दो नंबर मान लो P और Q पता हो तो आप इजीली एक प्रोडक्ट इनका P इंटू क्यू निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक नंबर कोई कंपोजिट नंबर n दिया गया है तो इनसे आप P कोमा Q मतलब इनके तीन प्राइम्स का प्रोडक्ट है, अगर बहुत बड़ा लार्ज नंबर हुआ तो आप विद इन फिजिबल टाइम में नहीं निकाल सकते हैं।
इट मीन्स आप डिटर्मिनिस्टिक पोलिनोमियल टाइम में इसको सोल्व नहीं कर सकते हैं। तो इसको हालांकि समझाते तो एग्जाम्पल्स हैं, जैसे मान लो मैंने 15 ले लिया तो इसको आप थ्री इंटू फाइव लिख सकते हो। ये तो छोटा सा नंबर है ना, तो समझने के लिए है, लेकिन जब हम इसको वर्क करते हैं तो ये बहुत बड़ा नंबर लेते हैं, ठीक है। यही इसका एजम्पशन होता है आरएसए का, that is RSA cryptography का यही एजम्पशन होता है कि हम एक बहुत बड़ा नंबर चूज करेंगे तो इसको डिटर्मिनिस्टिक पोलिनोमियल टाइम में हम सोल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और इसी पे बेस्ड है आपका आरएसए Cryptography, जो कि आज भी यूज होता है। आपको सुनने में थोड़ा सा अटपटा लगेगा, लेकिन अगर आप नंबर थ्योरी पढ़े हो तो आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे छोटा सा नंबर था तब आप इजीली फैक्टराइज करते, इवन तो इसको कंप्यूटर भी डिटर्मिनिस्टिक पोलिनोमियल टाइम में सोल्व नहीं कर सकता है। तो कुछ टर्म्स आपको आगे पढ़ने होंगे, जैसे deterministic polynomial time, feasible time, ये सब चीज़ें क्या होती है, हम कितना देर में इसको सोल्व नहीं कर सकते, कंप्यूटर क्यों नहीं कर पाता है सोल्व। तो ये नंबर थ्योरी का ओपन प्रॉब्लम है, आज तक इसको सोल्व नहीं किया गया है। तो मैं इसका एक Practical Example दिखाता हूँ कि कैसे आप अपने कंप्यूटर या मोबाइल में भी चेक कर सकते हैं कि आरएसए कहाँ यूज हो रहा है। चलिए मैं, आप कोई भी ब्राउजर खोल लीजिए, ठीक है, आपके मोबाइल में क्रोमे होगा या जो भी होगा, आप यहाँ पे देख रहे होंगे जैसे मैंने क्रोमे खोला हुआ, क्रोमे में आपको ये दिख रहा होगा एक लॉक। आपने सुना होगा कि आपको तभी ब्राउजिंग करना चाहिए जब ये लॉक यहाँ पे दिखा रहा हो, ठीक है। लॉक में ही आपको दिखेगा Cryptography कौन यूज हो रहा है और क्या यूज हो रहा है, ठीक है। इस पर आपको सिंपली ऐसे क्लिक करना है। यहाँ पे ऐसे देख रहे होंगे कनेक्शन इज सिक्योर, ठीक है, कनेक्शन इज सिक्योर, तो कौन सा यहाँ पे Cryptography यूज हो रहा है आप यहाँ पे ऐसे कुछ देख रहे होंगे, देख रहे हैं ना, connection is secure your information, for example password और क्रेडिट कार्ड नंबर, आप जो भी इंटर कर रहे हैं इज प्राइवेट, प्राइवेट मतलब ये थर्ड पार्टी आपका नहीं देखेगी when it is send to this site, okay. तो यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट इज वैलिड, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कुछ इन्फॉर्मेशन आ गया, यहाँ पे एस एच ए देखिए, ठीक है, ये हैश वैल्यू है, ये भी देखिए यहाँ पे कुछ आपको फिंगरप्रिंट्स दे रहा है, मतलब ये आपका पर्सनल की है। एंड इसमें आप टाइम अगर सब देख रहे हैं कब इशू है, कब तक वैलिडेट है। यहाँ पे डिटेल में आप जाएंगे तो यहाँ पे नीचे देखिए, ठीक है, यहीं पे आपको मिलेगा सीरियल नंबर, वर्जन, ये आ गया वैलिडिटी। यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट पब्लिक की इन्फो, तो यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट पब्लिक की एल्गोरिदम, कौन सा एल्गोरिदम यूज हो रहा है, इलिप्टिक कर्व, यहाँ पे देखिए elliptic curve public key use हो रहा है इसके लिए, ठीक है। और सब्जेक्ट्स पब्लिक की यहाँ पे आपको उसका वैल्यू दे दिया, जो हैश वैल्यू है जो आपको समझ में नहीं आएगा। हैश वैल्यू क्या होता है मैं ये भी समझाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा चीज़ दे रहा है, इसके लिए यहाँ पे हैश वैल्यू दे रहा है, सर्टिफिकेट सिग्नेचर एल्गोरिदम। तो एक होता है वैलिड, यहाँ पे देखिए R S A encryption use कर रहा है, आपको ये दिख रहा होगा S S A two fifty six two fifty six की बिट लेंथ है विथ आर एस ए encryption. तो यहाँ पे आर एस ए एल्गोरिदम यूज हो रहा है, ठीक है। एंड एक सिग्नेचर भी होता है, यहाँ पे सिग्नेचर देखिए ये है आपका, जैसे आप डिजिट मैनुअली करते हैं कलम से लिखिए, ये डिजिटली सिग्नेचर है। तो वो सब क्या होता है वो सब भी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। हैश वैल्यू एक्चुअली ये होता है, आपने मैथमेटिकल फंक्शन पढ़ा होगा, तो जैसे कि यहाँ पे हम इनपुट कुछ भी दिए, इधर कुछ ऐसा आ गया जिसको आप रीड नहीं कर सकते और वापस यहाँ से इधर वापस नहीं आ सकते। मतलब जैसे मान लो कि हमने दो दिया, एक फंक्शन हमने ले लिया F of x equal to मैंने ले लिया एक्स स्क्वायर, यहाँ पे अगर हम टू देंगे तो इसको कहाँ पे भेजेगा, फोर पे भेजेगा। बट ये ऐसा फंक्शन होता है, इसको हम लोग ट्रैप डोर फंक्शन भी बोलते हैं। हैश फंक्शन को हम लोग ट्रैप डोर फंक्शन भी बोलते हैं। मतलब एक बार आपने जैसे यहाँ पे टू से डाल दिया तो फोर, बट वापस आप रिवर्स नहीं आ सकते हैं। आपने अब मोबाइल में देखिएगा जब किसी से फर्स्ट टाइम चैट करते हैं तो लिखा रहता है योर इन्फॉर्मेशन और your chat is end to end encryption. तो हम लोग वो भी देखें कि ये चीज़ क्या होता है, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग एरिया है RESERCH के पर्पज से भी और ट्रेंडिंग एरिया भी है। और करेंट सिनेरियो में जो RESERCH चला वो क्वांटम Cryptography में चला, इवन तो पोस्ट क्वांटम Cryptography में। तो उसके लिए पहले आपको सब जानना होगा कि Classical क्या होता है, Public Key Cryptography क्या होता है, देन वो चीज़ें हम लोग सीख सकते हैं, ठीक है। तो आज जस्ट हम लोग एक ओवरव्यू देखें कि Public Key Cryptography क्या होता है, Private Key Cryptography क्या होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आरएसए को पहले एग्जाम्पल से देखेंगे कि आरएसए कैसे वर्क करता है, फिर उसको हम लोग इन डिटेल देखेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।